हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, dj sir classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे भारतीय इतिहास की और भारतीय इतिहास के अंतर्गत काफ़ी कुछ पढ़ लिया था आपने। आज उसी कड़ी में आज पढ़ा रहे हैं प्यारे। आज हम जो बताने जा रहे हैं वो अब बात करने जा रहे हैं, आज किसकी बात करेंगे प्यारे दोस्तों, एक नया सा टॉपिक लिखते हैं, चलिएगा किसकी बात करते हैं आज, अरब व तुर्की आक्रमण की बात करते हैं। सबसे पहले अरब आक्रमणकारी लेते हैं, तो मध्यकालीन भारत का इतिहास की बात करेंगे। कौन से इतिहास की बात करेंगे आज, मध्यकालीन की बात करते जा रहे हैं। मध्यकालीन भारत कौन सा, मध्यकालीन भारतीय इतिहास की बात करने जा रहे हैं हम। मध्यकालीन भारत इतिहास की बात करने जा रहे हैं। मध्यकालीन भारतीय इतिहास वो शुरू करने जा रहे हैं हम। कहाँ से प्यारे दोस्तों, अरब आक्रांताओं से। अरब बात करें, अरब आक्रमणकारी के ऊपर, अरब आक्रमणकारी, ठीक है, भारत के ऊपर कौन कौन से अरब आक्रमण आक्रमण किया, किस प्रकार से किया और क्या क्या कंडीशन है, क्या क्या घटनाएं घटित हुई, सारी जानकारी हम प्राप्त करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों। एक एक चीज समझना है आपसे, जी जान से जुड़ जाइए प्यारे दोस्तों और एकदम मस्त तरीके से आप पढ़ना स्टार्ट। टॉपिक है आपके सामने अरब आक्रांता या किस प्रकार से अरब अरबीय प्रदेशों से आक्रमणकारी आए और भारत पर आक्रमण किया, उनकी चर्चाएं हम जा रहे हैं। चलिए क्या बात करते हैं, बात करते हैं सबसे पहले भाई, सबसे पहले जो बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों वो देखिएगा, आपका ये जो भारत देख रहे हैं आप, चलिएगा भारत की चर्चाएं करते हैं और ये एक नक्शा देख रहे हैं आप, और आपको पता है कि अरबीय प्रदेश या अरबी साम्राज्य हुआ करता था इधर, ये वाला पाकिस्तान वाला क्षेत्र हुआ करता था उस टाइम पे, पाकिस्तान में ये वाला पाकिस्तान वाला क्षेत्र।
किसकी बात कर रहे हैं प्यारे दोस्तों? ये वाला क्षेत्र देख जो देख रहे हैं आप, ये वाला जो क्षेत्र है पाकिस्तान, और यहाँ पर ही आपका एक स्थान हुआ करता सिंध। कौन सा? सिंध। कौन सा होता था? सिंध। और सिंध के पास ये अरब प्रदेश है, पूरा का पूरा ये अरब प्रदेश के नाम से जाना जाता था पहले, के नाम से अरब क्षेत्र के नाम से जाना जाता। यहीं पर एक जमाने में इस्लाम धर्म की स्थापना होती। कौन से धर्म की स्थापना होती? इस्लाम धर्म की। इस्लाम धर्म विकसित अवस्था में था। क्या था भाई? इस्लाम धर्म विकसित अवस्था में था और कहा जाता है कि ये छोटे से क्षेत्र हुआ था, छोटे से क्षेत्र में। प्यारे दोस्तों, क्या कंडीशन होती है, ये धीरे धीरे इसका प्रचार प्रसार होने लगता है और पूरे के पूरे अरब क्षेत्र में प्रसार हो जाता है। कहाँ पर हो जाता है? पूरे के पूरे ईरान, इराक वगैरह ये अरबी क्षेत्र है, पूरा का पूरा ये अरबी क्षेत्र माना जाता है। इस अरबी क्षेत्र में कौन सा धर्म फैल जाता है? इस्लाम धर्म जाता है। इस्लाम धर्म फैल जाने के पश्चात इसका मुखिया हुआ करता था वो खलीफा हुआ करता। कौन हुआ करता था भाई? खलीफा। और खलीफा उस समय कहा जाता है कि इसका जो इस्लाम धर्म का मुखिया था वो कौन था प्यारे दोस्त? हुआ करता था खलीफा। कौन हुआ करता था? खलीफा हुआ करता था। और खलीफा इस समय कौन था? वालिद। कौन था? वालिद। कौन था इस समय खलीफा? वालिद हुआ करता था। कौन हुआ करता था भाई? खलीफा इस समय वालिद हुआ करता था, याद रखिए। कौन हुआ करता था इस समय खलीफा? वालिद। इस वालिद जो खलीफा थे प्यारे दोस्तों, अब आपको पता है कि यहाँ पर व्यवस्थाएं क्या हुआ करती थी। अरब प्रदेश में बहुत सारा मरुस्थल है और यहाँ पर व्यापार वाणिज्य ये विकसित अवस्था में नहीं हुआ करते थे। जब व्यापार वाणिज्य विकसित अवस्था में नहीं हुआ करते थे, यहाँ पर कुछ चीजें उद्गम होती थी और उनको कहा जाता है कि आसपास के देशों में बेचकर इधर से इधर आकर कहा जाता है कि अपने भारत तक आते थे। यहाँ पर क्या किया करते थे? व्यापार किया करते थे। यहाँ से कुछ ये लाया करते थे, थोड़े बहुत मसाले जो उत्पन्न हुआ करते थे या गर्म चीजें, खजूर वगैरह हुई, खजूर है और ऊँट वगैरह की पालन किया करते थे। पूरा का पूरा मरुस्थलीय क्षेत्र, इन चीजों को बेचने के लिए ये इधर आया करते थे, इधर आया करते थे, इधर आया करते थे, जिससे अपना गुजारा चलाया करते थे। एक बार क्या होता है प्यारे दोस्तों, होता ऐसा है इनकी आर्थिक स्थितियां बहुत खराब हुआ करती थी। इस क्षेत्रों में आर्थिक स्थितियां क्या हुआ करती थी? आर्थिक स्थितियां बहुत खराब हुआ करती थी। जहां पर ये जो देख रहे हैं आप, ये श्रीलंका है। क्या देख रहे हैं आप? ये आपका श्रीलंका है। कौन सा है? ये आपका भारत देश है। क्या है ये आपका? ये आपका भारत है। भारत के तट पर से कहा जाता है यहाँ से एक जहाज, कौन प्यारे दोस्तों, एक जहाज ये बेड़ा किधर जाता है? अरब प्रदेश। कहाँ जाता है? अरब प्रदेश की तरफ जाता है। कहा जाता है यहाँ पर सिंध, सिंध के थट्टा नामक स्थान पर, कौन से स्थान पर प्यारे दोस्तों? सिंध। और यहाँ पर थट्टा का एक स्थान पड़ता था, यहाँ पर थट्टा, कौन सा?
थट्टा, सिंध का थट्टा नामक स्थान पड़ता था। यहाँ पर ये एक जहाज जा रहा था। क्या जा रहा था भाई? एक बड़ा सा जहाज है, ये जा रहा है किधर, इधर जा रहा है, आगे बढ़ता हुआ जा रहा है। ठीक है, ये जहाज इधर जा रहा था, कहाँ जा रहा था? अरब प्रदेश में। किसने बेचा जाता? श्रीलंका के शासकों ने। कहा जाता है श्रीलंका के शासकों ने इनकी आर्थिक स्थितियां बहुत कमजोर हुआ करती थी, इस कारण कहा जाता है श्रीलंका के शासक ने सहायता के लिए, शासक का नाम तो विशेष विशेष रूप से मिलता नहीं है प्यारे दोस्तों। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों जब इनकी सहायता के लिए कहाँ पर जहाज भेजा गया, कहाँ भेजा जा रहा था? ये भेजा जा रहा था अरब प्रदेश में। कहाँ भेजा जा रहा था भाई? अरब प्रदेश में श्रीलंका से। ये श्रीलंका आपका सिंगल द्वीप कहलाता था, यहाँ का शासक है एक राजा, यहाँ पर अरब प्रदेशों में क्या एक जहाज भेजता है जो सिंध, ये पाकिस्तान वाला क्षेत्र है, पाकिस्तान वाले क्षेत्र में यहाँ पर सिंध हुआ करता था। कौन सा सिंध जो देख रहे हैं आप राज्य है अभी भी है, यहाँ पर सिंध के पास में एक थट्टा स्थान हुआ करता था। थट्टा नामक स्थान पर क्या होता है प्यारे दोस्तों, इस जहाज को लूट लिया जाता है। क्या कर लिया जाता है? सिंध के जो कुछ सैनिकों द्वारा इस जहाज को क्या कर लिया जाता है, इस जहाज को क्या कर लिया जाता है, लूट लिया जाता है। यहाँ पर लूट लिया जाता है, किसने इस जहाज को लूट लिया? किसने लूट लिया भाई? यहाँ के यहाँ के कुछ सैनिकों ने थट्टा नामक स्थान पर, जो सिंध के थट्टा नामक स्थान पर इसको लूट लिया। अब इसकी सूचना किसको मिलती है भाई? इस खलीफा को मिलती है। इसका गवर्नर था अल हज्जाज। कौन था इसका गवर्नर? मुख्य जो गवर्नर हुआ करता था प्यारे दोस्तों, इसका कहा जाता है कि इसका बादशाह का गवर्नर हुआ करता था अल हज्जाज। कौन हुआ करता था? अल हज्जाज। अब इस को लूटने के पश्चात जब ये कौन खलीफा, इस समय सिंध का शासक हुआ करता था दाहिर। कौन हुआ करता था? यहाँ का शासक हुआ करता दाहिर। कौन का शासक था? कौन था? सिंध का शासक था दाहिर। ये पूरा क्षेत्र किसका था? भारत का। दाहिर इस वाला क्षेत्र पूरा का पूरा अफगानिस्तान वाला सारा क्षेत्र किसका हुआ करता था? अपने भारत का क्षेत्र। ये वाला सारा क्षेत्र सारा देख पा रहे हैं आप, पाक चीन सारा क्षेत्र किसका? भारत का। बहुत विशाल भारत हुआ करता था भाई। इस क्षेत्र में, सिंध क्षेत्र में कहा जाता है कि सिंध का शासक था दाहिर, और दाहिर के पिता थे चच। ये ब्राह्मण जाति से संबंध रखने वाला हुआ था। इससे संबंध रखता था भाई, ब्राह्मण जाति से रखता था। और कहा जाता है कि इसके दौरान कहा जाता है कि ये जो कौन प्यारे दोस्तों, ये जो कौन है, अर्थात आपका जो देखने को मिलता है प्यारे दोस्तों, इस अरब प्रदेश के ऊपर, ये अरब प्रदेश कहलाता था। ये क्या कहलाता था? पूरा का पूरा अरब।
अरब प्रदेश कहलाता था। ये वाला जो क्षेत्र है ये आप देख पा रहे हैं पूरा का पूरा ये क्षेत्र अरब प्रदेश कहलाता था। इधर सिंध हो जाता है, सिंध यानी कि पाकिस्तान था ही नहीं आपके, और इस समय ये सिंध नाम से कहलाता था। और यहाँ पर टट्टा नामक स्थान पर क्या किया जाता है, इस जहाज को लूट लिया जाता है। जब जहाज को लूट लिया जाता है तो यहाँ का कौन खलीफा, इस्लाम धर्म का प्रमुख गुरु हुआ करता था खलीफा, या प्रमुख सर्वोच्च पद इस्लाम धर्म में क्या हुआ करता था, किसके पास हुआ करता था, खलीफा के पास हुआ करता था। किसके पास हुआ करता था भाई, खलीफा के पास हुआ करता था। और खलीफा के पास ये पद हुआ करता था। तो ध्यान से सुनिएगा प्यारे दोस्तों, सबसे पहले बात करें तो अरब आक्रमणकारी, किसकी बात कर रहे हैं हम, अरब आक्रमणकारी बात कर रहे हैं भाई, अरब अरब आक्रमणकारी, आक्रमणकारी, ठीक है। अरब आक्रमणकारी जो कौन कौन आया भारत में, अरब आक्रमणकारी की बात कर रहे हैं या मध्यकालीन भारत की बात कर रहे हैं। और अरब आक्रमणकारी कौन आया, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं, देखा आपने मैप की सहायता से कहा जाता है कि यहाँ पर अरब का, कहाँ का प्यारे दोस्तों, अरब। और इस अरब प्रदेश में या अरब देश में कहा जाता है कि यहाँ पर सबसे बड़ा जो प्रमुख नेतृत्वकर्ता होता तो कर्ता के द्वारा एक उपाधि दी जाती, और उपाधि दी जाती किसकी उपाधि दी जाती, इसके द्वारा कहा जाता है कि सबसे प्रमुख कौन होगा, खलीफा होगा। कौन होगा, खलीफा होगा। कहाँ पर, मुस्लिम धर्म का प्यारे दोस्तों, मुस्लिम, मुस्लिम धर्म का, का सर्वोच्च का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था, वो खलीफा हुआ करता था। इनका गुरु कहलाता था। ये क्या कहें आप, इसको गुरु कह सकते हैं एक प्रकार से। इसके द्वारा शासकों को अर्थात किसी भी क्षेत्र पर शासन करने के लिए इसके द्वारा सुल्तान नियुक्त किया जाता है। क्या नियुक्त किया जाता भाई, सुल्तान नियुक्त किया जाता। क्या किया जाता, सुल्तान नियुक्त किया जाता। और ये सुल्तान क्या होता, खलीफा के अधीन। किसके अधीन, खलीफा के अधीन, खलीफा, खलीफा के अधीन, खलीफा के अधीन कार्य करता, के अधीन कार्य करता भी कार्य करता था। अर्थात खलीफा के अधीन जो अरब प्रदेश में ये मुस्लिम धर्म का सर्वोच्च खलीफा हुआ करता था, के द्वारा सुल्तान नियुक्त किया जाता था और उस सुल्तान के द्वारा इसी की देखरेख में या इसी के सानिध्य में कार्य किया जाता। किसके द्वारा, सुल्तान के द्वारा। सुल्तान के द्वारा ये कार्य किया जाता। पर दोस्तों अब कंडीशन ये हो जाती, क्या हो जाती कि इस समय, जब इस समय कौन था भाई, यहाँ पर सुल्तान अलग अलग देशों में, जैसे सिंध है, सिंध का सुल्तान नियुक्त किया जाता, भारत है तो भारत में अलग अलग स्थान पर जहाँ पर आपका मुस्लिम साम्राज्य है वहाँ पर क्या नियुक्त किया जाता, जो भी सुल्तान रहता और वो भी खलीफा के अनुसार ही कार्य करता। ठीक है प्यारे दोस्तों, ये चीजें समझ में आ गई आपको। अर्थात सर्वोच्च पदाधिकारी कौन, खलीफा। खलीफा के नीचे वो किसको, किसी भी रियासत या किसी क्षेत्र में जहाँ पर मुस्लिम सत्ता है या मुस्लिम धर्म के लोग निवास करते हैं, वहाँ पर नियुक्त कर देता वो सुल्तान को नियुक्त करता। सुल्तान किसका अधिकारी है? खलीफा का। खलीफा के नीचे वो कार्य करता है। अब बात करें तो इस समय यहाँ का खलीफा, इस समय कब प्यार दोस्तों, यहाँ का खलीफा था वालिद। कौन था? वालिद। यहाँ का खलीफा कौन था? खलीफा था वालिद। कौन था? वालिद। वालिद यहाँ का क्या था? खलीफा। क्या था भाई ये? ये खलीफा कौन था? वालिद खलीफा था। इसके पश्चात बात करें इसका गवर्नर, खलीफा का गवर्नर की बात करें, गवर्नर की बात करें प्यारे दोस्तों, इसका गवर्नर था अल हज्जाज। कौन था? अल अल हज्जाज। कौन था? अल हज्जाज इसका गवर्नर हुआ करता था। इस अवध अल हज्जाज के द्वारा कहा जाता है प्यारे दोस्तों, क्या होता है जब वो सैनिक जहाज वहां पर सिंध के थट्टा नामक स्थान पर लूट लिया जाता है, अभी बात की थी अपन, सिंध के थट्टा नामक स्थान पर लूट लिया जाता है, तो कहा जाता है कि ये खलीफा पत्र लिखकर किसको कहता है? दाहिर को। सिंध का शासक कौन था भाई? दाहिर था। शासक दाहिर को कहता है और दाहिर को क्या कहता है प्यारे दोस्तों कि वो कहता है कि जो ये जहाज लूटा गया भाई, इस जहाज में क्या हीरे जवाहरात वगैरह कहाँ से? श्रीलंका से आ रहे थे। हीरे जवाहरात थे, कुछ सोना चांदी वगैरह, ऐसा आर्थिक करने के लिए भेजा गया था इसको अरब प्रदेश में भेजा गया था श्रीलंका के राजा द्वारा। श्रीलंका के राजा का नाम नहीं मिलता प्यारे दोस्तों। तो कहा जाता है कि इस तरीके से ये लूट लिया जाता है थट्टा नामक स्थान पर, सिंध के थट्टा नामक स्थान पर लूट लिया और लूट लेने के पश्चात ये खलीफा उसको पत्र लिखकर कहता है किसको? दाहिर को, कि जिसने लूटा है भी सैनिकों के द्वारा ये लूटा गया है, के द्वारा सख्त से सख्त कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए और उनको सजा दी जाए। तो ये दाहिर कहता है तो मुझे पता ही नहीं, और ये क्षेत्र मेरे अंडर में नहीं आता, ये क्षेत्र मेरे अंडर में नहीं आता कि, और कह, मना कर देता है कि मैं तो कुछ करने वाला नहीं हूँ, क्या मैं कुछ करने वाला नहीं हूँ, मैं क्यों करूँ भाई, लूट लिया तो लूट लिया, माल जहाज वहां कहाँ ले लूटा था भाई? समुद्र में लूटा था, क्योंकि समुद्र में परिवहन के साधन उस जमाने में जो जहाज जाया करते थे तो बिना परिवहन अर्थात ज्यादा कम खर्चे में चला जाया करते थे और इतनी आर्थिक स्थितियां सुदृढ़ थी नहीं। इस चक्कर में कहा जाता है कि ये दाहिर मना कर देता है खलीफा से कि मैं नहीं कर रहा कि कुछ भी, हिंदू शासक था ये, ब्राह्मण था भाई, तो खलीफा वाले पास कोई मतलब नहीं था, मुस्लिम होता तो पूर्णतया ध्यान देता। दाहिर ने मना कर दिया। दाहिर ने जब मना कर दिया तो दाहिर के मना कर देने के बाद क्या होता है प्यारे दोस्तों, तो दाहिर कहा जाता है कि इस अल हज्जाज के कहने पर, इसके गवर्नर के अल हज्जाज के कहने पर कहा जाता है कि कौन प्यारे दोस्तों, मोहम्मद बिन कासिम किसके ऊपर? दाहिर के ऊपर क्या करता है भाई? दाहिर के ऊपर आक्रमण करता है। और दाहिर कहाँ का शासक हुआ करता था आपको पता है? दाहिर सिंध का शासक। कहाँ का शासक हुआ करता है भाई? दाहिर सिंध का शासक। इधर तो खलीफा की बात करें, सबसे पहले हमने कहा खलीफा, खलीफा तो कौन था? वालिद। कौन था? वालिद।
ठीक है, वालिद। ये कहाँ था? अरब में, अरब प्रदेश। कहाँ पर था? अरब में, कंट्री, ठीक है। वालिद, वालिद का क्या था? गवर्नर। इसका गवर्नर क्या प्यारे दोस्तों? गवर गवर्नर। इसका गवर्नर कौन हुआ करता? अल हज्जाज। कौन? अल हज्जाज। कौन था भाई? अल हज्जाज का गवर्नर, ठीक है। अल हज्जाज इसका गवर्नर था। इस गवर्नर की, इसने गवर्नर ने आदेश दिया किसको? मोहम्मद बिन कासिम को। को मोहम्मद, मोहम्मद बिन कासिम तो प्यारे दोस्तों मोहम्मद बिन कासिम को तो आदेश दिया भाई मोहम्मद बिन, मोहम्मद बिन कासिम को तो आदेश दिया, मोहम्मद बिन कासिम को आदेश दिया, मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद का बिन कासिम को आदेश दिया इसके लिए, किस पर? सिंध पर आक्रमण करने, आक्रमण करने के लिए, सिंध पर आक्रमण करने के आक्रमण करने को कहा, आक्रमण करने को कहा। किस पर आक्रमण करने को कहा भाई? सिंध पर आक्रमण करने को कहा। ये विशेष रूप से ध्यान रखना, सिंध पर आक्रमण करने के लिए कहा गया है, ठीक है। और सिंध पर आक्रमण, यहाँ पर सिंध की बात करें, किसकी बात करें? सिंध की बात करें, सिंध की बात करें तो यहाँ पर शासक कौन था? सिंध का शासक है कौन था प्यारे दोस्तों? सिंध का शासक था अपना दाहिर। कौन था? दाहिर। सिंध का शासक कौन था? दाहिर। और इस दाहिर के ऊपर किसने आक्रमण किया भाई? मोहम्मद बिन कासिम ने। आक्रमण किसने किया? आक्रमण किसने किया? आक्रमण किया भाई दाहिर के। समझ में आ गया? ये आक्रमण किया जाता है और इसी के समय कहा जाता है प्यारे दोस्तों, क्या कंडीशन होती है भारत पर जो प्रथम आक्रमण होता है या भारत पर प्रथम अरब आक्रमण, यही यहाँ से जो चर्चाएं कर रहे हैं, क्या भारत पर अरब आक्रमण, भारत पर अरब आक्रमण। चलिएगा बेटो, क्या कंडीशन होती है भारत पर अरब आक्रमण? कहा जाता है कि प्यारे दोस्तों सबसे पहले कौन करता है? 712 ईस्वी में करता है। कौन करता है? बिन करता है। किसके कहने पर करता है? अल हज्जाज के कहने पर करता है। अल हज्जाज कौन था? खलीफा का गवर्नर था। खलीफा कौन था? खलीफा वालिद था। वालिद का था अरब प्रदेश, जहां पर मुस्लिम सत्ता हुआ करती थी, वहां से पहला आक्रमण किया जाता है 712 ईस्वी में। कहाँ पर? सिंध पर किया जाता है प्यारे दोस्तों, सिंध पर आक्रमण किया जाता है। और ये ध्यान रखना है प्यारे दोस्तों, कौन सा आक्रमण होता है, किस है, ये विशेष रूप से।
भारत पर प्रथम अरब अरब या मुस्लिम आक्रमण कर सकते हैं आप, आक्रमण भी कर सकते हैं क्या? अरब आक्रमण, भारत पर आक्रमण करने वाला मुस्लिम आक्रांता, प्रथम मुस्लिम आक्रांता भारत पर, भारत पर आक्रमण करने वाला मुस्लिम आक्रांता, आक्रांता कौन था? अरब, अरब प्रदेश था। सबसे पहले मुस्लिम आक्रांता कौन था? अरब प्रदेश। हाँ, सबसे पहले जो भारत देश पर आक्रमण करने वाला कौन था या मुस्लिम आक्रांता कौन था? आपका अरब देश था। और कहा जाता है कि ये कब होता है? मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा। कहाँ किया जाता है? कहाँ किया जाता भाई? कहाँ की बात करें तो सबसे पहले सात सौ बारह ईस्वी में। कब प्यारे दोस्तों? सात सौ बारह ईस्वी में। कब किया जाता? सात सौ बारह ईस्वी में। कहाँ, किस, कब किया, कहाँ किया जाता? सिंध पर। पर किया जाता, सिंध पर। किस किया जाता भाई? सिंध पर। सात सौ बारह ईस्वी में सिंध पर किया जाता। कब किया जाता ये? सात सौ बारह कहाँ किया जाता? सिंध पर। ठीक है, किसने किया भाई? किसकी बात करें, किसने किया? तो यहाँ पर ध्यान दें, सबसे पहला आक्रमणकारी था मोहम्मद बिन कासिम। कौन था भाई? मोहम्मद, मोहम्मद बिन, बिन कासिम। कौन था भाई? मोहम्मद बिन कासिम पहला आक्रमणकारी मिलता है, मोहम्मद बिन कासिम। ठीक है प्यारे दोस्तों, मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा प्रथम आक्रमण किया जाता है। याद रखना, ये दाहिर यहाँ पर कहा जाता है कि सिंध का शासक कौन था भाई? सिंध का शासक कौन था? किसके ऊपर आक्रमण करता है ये? किसके ऊपर आक्रमण करता है? दाहिर के ऊपर। सिंध का जो शासक था के ऊपर करेगा, के ऊपर कौन था यहाँ पर सिंध का शासक? शासक की बात करें, शासक कौन था? का शासक कौन था? सिंध का शासक, सिंध का शासक, सिंध का शासक कौन था भाई? सिंध शासक की बात करें, दाहिर। कौन था? दाहिर, दाहिर सेन या दाहिर उसे कहा जाता है, दाहिर सेन था ये। और कहा जाता है पर दोस्त क्या कंडीशन होती है, दाहिर के ऊपर ये प्रथम आक्रमण कर दिया जाता है। आक्रमण कर देने के पश्चात कहा जाता है कि ये ब्राह्मण वंश का शासक हुआ करता था। कौन से वंश का? ये, ये भी ध्यान रख लेना आप, ये क्या था? ब्राह्मण वंश का, ब्राह्मण वंश, ब्राह्मण वंश का शासक था। क्या था भाई ये? ब्राह्मण वंश का शासक हुआ करता था। कौन? दाहिर।
अब बात करते हैं प्यारे दोस्तों, इसकी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है कि यह आक्रमण हुआ। इसका पिता था चच। कौन था इसका पिता? कौन था इसका पिता? था चच। क्या नाम है? पिता का नाम मिलता है चच। और इस के पिता के नाम पर ही कहा जाता है इसके दायर के, के मोहम्मद बिन कासिम के अज्ञात सैनिक द्वारा, अज्ञात सैनिक के द्वारा एक ग्रंथ लिखा जाता है जिसका नाम दिया जाता है चचनामा। क्या नाम दिया जाता है? चचनामा नाम दिया। और चचनामा से हमें ईस्वी की जानकारी, 512 ईस्वी के सिंध के ऊपर आक्रमण किया। इस समय यहाँ का शासक कौन था प्यारे दोस्तों? कहा जाता है कि आक्रमण तो पहले भी हुए हैं, लेकिन प्रथम सफल आक्रमण जो माना जाता है प्यारे दोस्तों वो कौन सा माना जाता है? सिंध का माना जाता है, 712 ईस्वी का माना जाता है। मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया भाई? मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा किया गया। ये विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। ठीक है, 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा यह आक्रमण किया जाता है, याद रह जाएगा आपको। चलेगा। चच, इसकी जानकारी हमें मिलती है। कहा जाता है कि इसके अज्ञात से और अरब आक्रमण का उल्लेख जो कहाँ पर मिलता है भाई, तो यहाँ पर ध्यान दें, अरब, अरब आक्रमण का उल्लेख, अरब आक्रमण का उल्लेख का उल्लेख चचनामा में किया गया है। किसमें किया है भाई? चचनामा में किया गया है। किसमें किया गया? चचनामा ग्रंथ में किया गया है। नामा ग्रंथ में किया गया। तो इसकी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? इस अरब आक्रमण की जानकारी हमें चचनामा से मिलती है। और चचनामा के बारे में और चर्चाएं करें तो प्यारे दोस्तों क्या क्या देखने को मिलती है। अरब आक्रांता कौन था, अर्थात यहाँ पर देखिए सबसे पहले इस युद्ध का कारण क्या था, ये थोड़ी सी चीज मैंने बता दिया। कारण क्या था, अर्थात श्रीलंका के द्वारा जो जहाज भेजा जाता था और उसको लूट लेने के कारण यहाँ पर यह आक्रमण। तो थोड़ा सा लिख लें। कारण की बात करें, की बात करें भाई, कारण की बात करें प्यारे दोस्तों, कारण क्या हो जाएगा देखिएगा। कारण की बात करें, यहाँ पर जो कारण है क्या हो जाएगा। सबसे पहले श्रीलंका के शासक के द्वारा जहाज भेजा गया था, तो कौन लूट लेता है? दाहिर के या दाहिर के लूट किया जाता था, इस कारण होता है आक्रमण होता है। ये विशेष रूप से श्रीलंका के शासक द्वारा एक जहाजी बेड़ा अरब भेजा, तो यहाँ पर लिखेंगे अपन श्रीलंका, श्रीलंका के शासक द्वारा एक जहाजी बेड़ा जहाजी बेड़ा अरब भेजा गया। कहाँ भेजा गया अभी? अरब भेजा गया, जिसे इस जहाजी बेड़े पर सिंध या देवल थट्टा में लुटेरों द्वारा लूट लिया गया। इस इस जहाजी बेड़े को, इस जहाजी बेड़े को सिंध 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 भी कहाँ पर? देवल, कहाँ पर प्यारे दोस्तों? देवल या थट्टा, देवल थट्टा थट्टा में लुटेरों द्वारा लुटेरों द्वारा लूट लिया गया, लूट लिया गया। इस जहाजी बेड़े को क्या किया गया? लुटेरों द्वारा लूट लिया गया। अब लुटेरों द्वारा लूट लिया गया तो क्या होगा प्यारे दोस्तों? इसके गवर्नर अल हज्जाज ने क्या किया? इसके खलीफा के गवर्नर, खलीफा के गवर्नर, खलीफा के गवर्नर, खलीफा के गवर्नर अल हज्जाज ने, अल हज्जाज ने कासिम, मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद बिन कासिम को ताहिर के ऊपर आक्रमण करने के लिए भेजा। सिंध के शासक, सिंध के शासक ताहिर पर आक्रमण करने के लिए भेजा, आक्रमण करने को ठीक है, किसके कहने पर आया था ये? अर्थात खलीफा के गवर्नर अल हज्जाज के कहने पर ये किसके ऊपर सिंध पे आक्रमण करता है, आक्रमण कर देता है और दाहिर को मार देता है। क्या करता है प्यारे दोस्तों, दाहिर को मार देता है। दाहिर को मार देने के पश्चात क्या कंडीशन होती है, जब दाहिर को मार देता है तो दाहिर के कहा जाता है कि दो पत्नियां थी, रानी देवी और एक, एक कहा जाता है डड देवी, ऐसे ऐसे दो रानियां थी। लेकिन इसके दो पुत्रियां भी थी, दो पुत्रियां थी, एक तो सूर्या देवी, एक परमल देवी। कौन थी? इसकी दो पुत्रियां हुआ करती थी। किसकी? वही दाहिर की। किसकी? दाहिर की। कहा जाता है कि ठीक है, अब दाहिर पर आक्रमण करने के लिए भेजा। क्यों कहा, क्यों भेजा दाहिर पर आक्रमण करने के लिए? क्योंकि दाहिर ने, ये भी ध्यान रखना, क्योंकि, क्योंकि दाहिर ने लुटेरों के खिलाफ, लुटेरों के खिलाफ कार्रवाई करने से मना कर दिया, कार्रवाई करने से क्या कर दिया था भाई? मना कर दिया, मना कर दिया था। ठीक है, जब जाके भेजा था ना, क्योंकि उसने मना कर दिया था, खलीफा को मना कर दिया था। मना कर देने के पश्चात उसको गुस्सा आता है, तेरी वो ये मत कि अभी तो खलीफा मैं हूँ और खलीफा की बात का उल्लंघन कर रहा है तू, तेरी ये औकात क्या है, ये वो दुनिया भर की चीजें। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों, इसी के चक्कर में उसने फिर किसको भेजा भेजा था? मोहम्मद बिन कासिम को भेजा था। और मोहम्मद बिन कासिम यहाँ आता है, युद्ध होता है। और युद्ध कौन सा होता है प्यारे दोस्तों, यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं? यहाँ पर होता है आपका, नेक्स्ट बात करें तो रावर का युद्ध। कौन सा युद्ध होता है भाई? रावर का युद्ध। कौन सा युद्ध होता है, चर्चा कर लेते हैं। कौन सा युद्ध होता है? रावर का युद्ध। रावर का, रावर का युद्ध, रावर का जो युद्ध होता है प्यारे दोस्तों मध्य होता है। कब होता है ये? सात सौ बारह ईस्वी है, सात सौ बारह, ये सात सौ बारह, सात सौ बारह ईस्वी में रावर का युद्ध की बात करें तो कहा जाता है दाहिर वर्सेज मोहम्मद बिन कासिम के बीच होता है ये। दाहिर वर्सेज दाहिर, एक तरफ तो कौन था? दाहिर सेन, दाहिर वर्सेज मोहम्मद बिन कासिम। कौन? मोहम्मद बिन कासिम।
मोहम्मद बिन कासिम। इसमें कौन विजय होता है? इसमें कौन विजय होता है? इसमें विजय होता है ये कौन होता है भाई? मोहम्मद कासिम विजय होता है। इस युद्ध में कौन विजय होता है? मोहम्मद बिन कासिम विजय होता है। और मोहम्मद बिन कासिम यहाँ पर दाहिर को क्या कर देता है? मौत के घाट उतार देता है। दाहिर को क्या कर देता है? ये मौत के घाट उतार देता है। ठीक है, मोहम्मद बिन कासिम इस युद्ध में दाहिर को मौत के घाट उतार देता है और मौत के घाट उतार देने के पश्चात कहा जाता है कि के दो पत्नियां थी और दोनों पत्नियां कहा जाता है कि चलो यहाँ पर ध्यान रखने का भाई, मोहम्मद बिन कासिम ने आक्रमण क्यों किया? खलीफा के खलीफा के खलीफा के गवर्नर गवर्नर अल हज्जाज के कहने पर, अल अल हज्जाज के कहने पर आक्रमण क्यों किया था इसने? कहने पर आक्रमण किया। इसके अल हज्जाज के कहने पर इसने आक्रमण किया। किसके ऊपर आक्रमण किया था? सिंध के ऊपर और सिंध के दाहिर के ऊपर आक्रमण किया था। और दाहिर के ऊपर आक्रमण करने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या होता है, दाहिर को ये इसी युद्ध में मौत के घाट उतार देता है। क्या? दाहिर को तो दाहिर को दाहिर को इस युद्ध में युद्ध में मौत के घाट उतार देता है, मौत के घाट उतार देता है। ठीक है, अब इस दाहिर के दो पत्नियां थी की बात करें, दाहिर की बात करें तो इसके दो पत्नियां हुआ करती थी। कितनी पत्नियां थी भाई? दाहिर की बात करें प्यारे दोस्तों, दाहिर के दो पत्नियां थी। एक तो दाहिर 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 के दो पत्नियां, दो पत्नी थी। एक का नाम क्या मिलता है? एक का नाम तो मिलता है रानी देवी। कौन था प्यारे दोस्तों? रानी देवी। दूसरी जो है लाडो बाई या लाडो देवी। कौन थी? लाडो देवी। कौन थी भाई? एक तो रानी देवी और लाडो देवी। कहा जाता है कि जब इसकी मृत्यु हो जाती है, किसकी? दाहिर की मृत्यु हो जाती है, काफी टाइम तक ये संघर्ष करती। कौन? रानी देवी काफी टाइम तक संघर्ष करती है और संघर्ष करने के पश्चात प्यारे दोस्तों अंत में संघर्ष करने के पश्चात इसको सफलता नहीं मिलती। जब सफलता नहीं मिलती फिर भी कहा जाता है कि ये वीर गति को प्राप्त अपने आप को क्या कर लेती है, ये सती कर, क्या कर लेती है, ये अपने आप को सती कर लेती है, खुद आग में जलकर अपनी हया, अपनी इज्जत, अपने शरीर या अपनी इज्जत को बचाने के लिए आग में जलकर कूद कर सती हो जाती है। मध्यकालीन भारत की यह प्रथम सती क्या मानी जाती है? मध्यकालीन भारत की ये किससे संघर्ष करती है? रानी देवी, रानी देवी किससे? मोहम्मद बिन कासिम से, मोहम्मद बिन कासिम से संघर्ष करती है। क्या करती है भाई? संघर्ष करती है, संघर्ष करती है। और अंत में, और अंत में, और अंत में यह, यह सती हो जाती है, सती हो जाती है। ठीक है, ये मध्यकालीन भारत की, मध्यकालीन भारत की प्रथम सती मानी जाती है, प्रथम सती, मध्यकालीन भारत की प्रथम सती मानी जाती है। यह याद रखना है प्यारे दोस्तों। किसकी पत्नी थी? दाहिर की पत्नी रानी देवी, जो मध्यकालीन भारत की प्रथम सती मानी जाती है या कहा जाता है प्यारे दोस्तों ये सती व्रत का पालन करती है, याद रखना। ठीक है, अब क्या कहा जाता है तो यहाँ से इसके जो चचनामा से हमें जानकारियां प्राप्त होती है, किससे प्राप्त होती है भाई? चचनामा से हमें जानकारियां प्राप्त होती है, युद्ध की जानकारियां प्राप्त होती है। अपने दाहिर के या 712 ईसा के या 712 ईस्वी के कौन से युद्ध की जानकारी प्राप्त होती है? दाहिर सेन के या मोहम्मद बिन कासिम के सिंध के आक्रमण की। और क्या क्या जानकारी मिलती है देखिएगा। तो थोड़ी सी जानकारी हम चचनामा के बारे में देख लेते हैं। चलिएगा, थोड़ी सी जानकारी। ये प्रथम सती मानी जाती है, ये जानकारी हमने देख ली। अरबों के इस आक्रमण का उल्लेख चचनामा में मिलता है। कहाँ मिलता है भाई? अरबों के, यहाँ पर लिख लेते, नोट लगा कर लिख लेना आप, चाहे नोट लगा कर लिख लें। अरबों के, अरबों के इस आक्रमण का उल्लेख, अरबों के इस आक्रमण का उल्लेख चचनामा में मिलता है, चचनामा ग्रंथ में मिलता है, ग्रंथ में मिलता चचनामा ग्रंथ में मिलता है। अब बात करते हैं प्यारे दोस्तों, अरबों के इस आक्रमण का उल्लेख चचनामा ग्रंथ में मिलता है। यह ग्रंथ है, इसके लेखक कहा जाता है कि इसका लेखक अज्ञात माना जाता है। कोई मोहम्मद कासिम का, मोहम्मद बिन कासिम का कोई सैनिक था, के बारे में इसका नाम उल्लेख नहीं मिलता। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों तो अरबी भाषा में लिखा गया। कौन सी के लेखक की बात करें, किसकी बात करें हम, चचनामा की। थोड़ा सा जानकारी प्राप्त कर लेते हैं बारे में, चचनामा के बारे में। चचनामा, चचनामा और चचनामा क्या है भाई, एक ग्रंथ है। की रचना की बात करें तो इसकी जो है रचना, की रचना जो की गई थी ये मोहम्मद बिन कासिम के, मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद बिन कासिम के अज्ञात सैनिक के द्वारा, किसके द्वारा, अज्ञात, अज्ञात सैनिक द्वारा इसकी रचना की गई, जिसका नाम नहीं मिलता हमें, उल्लेख नहीं मिलता। दूसरी बात करें, इसकी भाषा की बात करें तो भाषा है प्यारे दोस्तों, कौन सी भाषा में लिखा, अरबी भाषा में लिखा। कौन सी भाषा में लिखा गया, ये अरबी भाषा में लिखा गया। फारसी में इसका अनुवाद मोहम्मद अली बिन अबू बकर कुफी ने किया था, ने किया था। फारसी में इसका अनुवाद, फारसी में इसका अनुवाद, फारसी में, फारसी में अनुवाद के द्वारा मोहम्मद, तो किसके द्वारा किया गया अभी, फारसी में इसका जो अनुवाद किया गया वो किया गया मोहम्मद अली बिन अबू बकर, मोहम्मद फारसी में अनुवाद मोहम्मद अली बिन अबू बकर, अबू बकर, अबू बकर कुफी के द्वारा किया गया था। फारसी में अनुवाद किसने किया था, इसका चचनामा का फारसी में अनुवाद जो किया गया था मोहम्मद अली बिन अबू बकर कुफी के द्वारा किया गया था। और ये किसका अनुवाद करता है, ये कहा जाता है, याद रखिएगा प्यारे दोस्तों, इसी समय कलीला दमीना के नाम से फारसी में अनुवाद किया गया था पंचतंत्र का। पंचतंत्र का भी विष्णु शर्मा के द्वारा जो लिखित पुस्तक है का भी अनुवाद कहा जाता है कि फारसी में किया गया था, जिसे क्या कहा गया, कलीला वादिमना। क्या कहा गया, कलीला वादिमना कहा जाता है। कि फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था किसका, कि पुस्तक का किया जाता है। ठीक है, चलेगा। अब बात करें अंग्रेजी भाषा, अंग्रेजी भाषा में इसका अनुवाद जो किया जाता है ये यू एम दाऊद पोटा के द्वारा किया जाता है। अंग्रेजी भाषा में अनुवाद, अंग्रेजी, अंग्रेजी भाषा, अंग्रेजी भाषा में अनुवाद U M Pota, U M Daud Pota, U M M Daud Pota, U M Daud Pota के द्वारा इसका किसका चचनामा का जो अनुवाद है वो अंग्रेजी में किया गया था। प्यारे दोस्त ध्यान रखना, तो ये सारी चीजें किससे बारे में पढ़ रहे हैं हम, चचनामा के बारे में, और उससे पहले अरब आक्रमणों के बारे में। आक्रमण का, अरब आक्रमण का उल्लेख कहाँ मिलता है हमें, चचनामा मिलता है। चचनामा, चच कौन था, अर्थात दाहिर हुसैन के, दाहिर के पिता थे, उसके ग्रंथ लिखा गया, किसके द्वारा लिखा गया, मोहम्मद कासिम के अज्ञात सैनिक के द्वारा लिखा गया था, जिसके बारे में हमें मिलती क्या प्यारे दोस्तों, अज्ञात सैनिक द्वारा लिखा गया, के बारे में नहीं मिलती। ठीक है, ये कौन है, किसने लिखा, ये सारी जानकारी हमें प्राप्त नहीं होती। साथ इस जगह पे इतिहास मौन हो जाता है। ठीक है प्यारे दोस्तों, तो ये जानकारी आई होगी। और बातें करें तो कहा जाता है प्यारे दोस्तों, किसकी बातें करें तो रावर के युद्ध के बाद कासिम ने क्या कहा, इसकी कासिम की क्या, किसकी प्यारे दोस्तों, दो दाहिर की दो पुत्रियां थी। इसके बाद, इसके बाद देखिए और जानकारियां प्राप्त करते हैं। का इसकी दाहिर की दो पुत्रियां थी। मोहम्मद बिन कासिम ने क्या किया, दाहिर की दो पुत्रियां थी। दाहिर किस, दाहिर, दाहिर की कितनी पुत्रियां थी, दाहिर की दो पुत्रियां थी। ठीक है, कितनी थी, दो, दो पुत्रियां थी। इन दो पुत्रियां का नाम क्या था, एक तो सूर्य देवी या सूर्य देवी था, सूर्या देवी, एक परमल देवी था, एक परमल देवी। कौन थी, एक तो सूर्या देवी और एक परमल देवी। इन दोनों को क्या करता है, ये बंदी बना लेता है। कौन, मोहम्मद बिन कासिम। क्या, मोहम्मद बिन, मोहम्मद बिन कासिम। क्या प्यारे दोस्तों, मोहम्मद बिन कासिम बंदी बनाता है, बंदी मोहम्मद बिन कासिम इसको, इनको क्या करता है, बंदी बनाकर कहाँ भेज देता है, खलीफा की सेवा में भेज देता है। अर्थात क्या करता है ये मोहम्मद बिन कासिम इन दोनों को, सूर्या देवी और परमल देवी को बंदी बनाता है और बंदी बनाकर कहाँ भेज देता है, ये खलीफा के पास अरब भेज, अरब भेज देता है कि इससे क्या होगा कि खलीफा खुश होगा, यानी खलीफा कौन था उस समय, वालिद, वालिद खुश होगा और वालिद खुश होगा तो कहा जाता है वहां पर ये भी वही भारतीय शेरियन शेरनियां थी, तो इन्होंने भी चाल चली और दोनों ने क्या कह दिया कि हम तो अपवित्र कर दिए गए, हमारी इज्जत किसने लूट ली, कासिम ने लूट ली, अर्थात हम अपवित्र हैं और आप तो धर्मगुरु हो और धर्मगुरु के ऐसा प्रसाद चढ़ाया जाए जो अपवित्र हो, तो कहा जाता है इसका गुस्सा किसने कर लिया, किसने कर लिया? खलीफा वालिद ने इसका गुस्सा आया और गुस्सा आने के पश्चात प्यारे दोस्तों वो क्या करता है कि कासिम को कहाँ है रे कि कासिम ढूंढो के साले कासिम को। कासिम कहा जाता है कि वहां से कहां से जहां से भी था कासिम वहां पर तो बुरी तरीके से किसके एक भैंसे के चमड़े में पैक करवा के मंगवाया जाता है, का दम घुट जाता है और दम घुट जाने के कारण वहीं पर मोहम्मद कासिम की, मोहम्मद बिन कासिम की मृत्यु हो जाती है। प्यारे दोस्तों, क्या मोहम्मद बिन कासिम की मृत्यु हो जाती है? क्यों हो जाती है मृत्यु? मृत्यु क्योंकि कहा जाता है कि भैंसे के चमड़े में पैक करवा के उसको पूरे भैंसे के चमड़े में बांध कर वहां से मंगवाया जाता है। मंगवाने के पश्चात कहा जाता है कि इसके उस चमड़े के अंदर ही किस किसी बुरी मौत दी होगी। ठीक है, अब कल्पना करके देखिए कि इस तरीके से अगर भैंसे के चमड़े में किसी को बांध दिया जाए और उसका दम घुटेगा नहीं घुटेगा, उसको पैक करवाया गया मोहम्मद बिन कासिम को, और मोहम्मद बिन कासिम को कहाँ खलीफा के पास बुलाया गया तो उसमें दम घुट जाने के कारण इसकी मृत्यु हो जाती है मोहम्मद बिन कासिम। बाद में पता चलता है कि कहा जाता है कि इन्होंने दोनों ने झूठ बोला था। क्या इस परमल देवी ने और इसने सूर्या देवी ने दोनों ने क्या किया था? झूठ बोला था। इनकी सत्यता का पता बाद में कहा जाता है इस खलीफा को लगता है। खलीफा को लगने के बाद प्यारे दोस्तों क्या करते हैं खलीफा, इनको जिंदा दीवार में चुनवा देता है। क्या करता है, यहाँ पर जिंदा दीवार में चुनाई करवा देता है। क्या करवा देता है, जिंदा दीवार में को खड़ा करता है और आसपास से चुनाई करवा देता है को दोनों बहनों को, और दोनों बहनों को पूरी तरह से मारता है ये खलीफा। के बारे में पता चला कि ये खलीफा अर्थात मोहम्मद बिन कासिम को ये बंदी बना के लाया था, वो बदला लेना चाहती थी, वैसे मरना तो उनको वैसे ही था, लेकिन कहा जाता है ये क्या करता है, इनको यहाँ पर इस जिंदा दीवार में चुनवा देता है। एक दीवार में इनको दोनों बहनों को, एक तो सूर्या देवी और परमल देवी, कौन खलीफा, कौन खलीफा के द्वारा इनको दोनों को जिंदा दीवार में चुनवा दिया जाता है, दोनों बहनों को। ये विशेष रूप से ध्यान रखना। मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा किसके ऊपर, भारत के ऊपर आक्रमण किया गया, कौन सा रावण का युद्ध किया गया, कौन कब हुआ, 712 ईस्वी में हुआ। 712 ईस्वी में कहा जाता है कि इसकी पत्नी कौन थी, संघर्ष किया था, इसकी पत्नी ने भी मार देता है इस युद्ध में। इसके युद्ध में मार देने के पश्चात इसकी पत्नी रानी देवी ने, एक लाडो देवी एक रानी देवी, रानी देवी ने इसमें क्या किया था, संघर्ष किया। संघर्ष करने के पश्चात अंत में वो सती होती है, अपनी हया अपनी इज्जत की रक्षा के लिए क्या होती है प्यारे दोस्तों, सती हो जाती है। और सती हो जाने के कारण प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, कंडीशन वही होती है जो रब रखा कि कहा जाता है कि ये मध्यकालीन भारतीय इतिहास की कहा जाता है प्रथम सती मानी जाती है। यहाँ प्रथम अवशेष मिलते हैं कि यहाँ पर सती हुई। इस आक्रमण की जानकारी या अरब आक्रांताओं की जानकारी हमें कौन से ग्रंथ से मिलती है, चचनामा ग्रंथ से मिलती है। चचनामा ग्रंथ कहा जाता है ये अरबी भाषा में लिखा गया और अरबी भाषा में लिखने के पश्चात इसका कहा जाता है अंग्रेजी अनुवाद कि किसके द्वारा, यू एम दाऊद कोटा के द्वारा किया गया और कहा जाता है कुफी के द्वारा इसका फारस, अर, फारसी भाषा में अनुवाद किया गया, अरबी भाषा में इसको लिखा गया था। इसका लेखक कौन है इसके बारे में नहीं मिलती।
तो ये सारी जानकारी हमें प्राप्त हो जाती है। और क्या कहा जाता है प्यारे दोस्तों, अब कंडीशन क्या होता है, चलिए तो यहाँ से इन चीजों को लिख लेते हैं जो मैंने बताया अभी, थोड़ी देर में इनको लिखते हैं क्या कंडीशन होती है। मोहम्मद बिन कासिम ने, मोहम्मद बिन कासिम ने ताहिर की दो पुत्रियां, ताहिर की दो पुत्रियां, दो पुत्रियां, एक तो कौन, सूर्या देवी व परमल देवी, दोनों को खलीफा के पास भेज दिया, खलीफा के पास, खलीफा के पास भेजा। ठीक है, इन दोनों ने, इन दोनों ने झूठ बोला, बोला, इस कारण खलीफा, खलीफा क्या करता है, इस कारण खलीफा क्या करता है, मोहम्मद बिन कासिम को, मोहम्मद बिन कासिम को मौत के घाट उतार दे, मरवा देता है, मरवा देता है। ठीक है, और बाद में, बाद में दोनों बहनों को, बहनों को दीवार में जिंदा चुनवा देता है, जिंदा चुनवा देता है, चुनवा देता है। क्यों चुनवा देता है, क्या क्यों, कैसे, क्या घटना है, वो सारी चीजें मैं बता चुका आपको ये। ठीक है, तो सारी जानकारी आपको हो जानी चाहिए। कौन से युद्ध के बारे में पढ़ रहे हैं हम, रावर के युद्ध में षड्यंत्र खुल जाने के बाद वालिद ने क्या किया कि इसको दोनों को क्या किया कि जिंदा क्या चुनवा दिया गया, कहाँ किसमें चुनवा दिया, दीवार में चुनवा। वालिद कौन था इस समय, खलीफा हुआ करता था, और खलीफा होने के कारण कहा जाता है प्यारे दोस्तों के षड्यंत्र का पता लग जाता है। ठीक है, अब क्या क्या घटनाएं मिलती है, और कहा जाता है कि 713 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम या कासिम ने सुल्तान को लूटा, सॉरी मुल्तान को लूटा और मुल्तान का नाम बदलकर सोन नगर या सोने का नगर कर दिया। कब प्यारे दोस्तों, और अन्य जानकारियों की बात करें, अन्य।
जानकारी, जानकारी की बात करें, अन्य जानकारी तो सात सौ तेरह ईस्वी में। कब की बात करें प्यारे दोस्तों? सात सौ तेरह ईस्वी की बात करें। अन्य जानकारियों में देखें सात सौ, सात सौ तेरह ईस्वी में की बात करें, सात सौ तेरह ईस्वी में मैं कासिम ने, किसने? मोहम्मद बिन कासिम ने, मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद कासिम ने मुल्तान को लूटा, को लूटा भाई, मुल्तान, मुल्तान को लूटा, किसको लूटा? मुल्तान को लूटा और का नाम बदलकर, का नाम, मुल्तान का नाम बदलकर मुल्तान, मुल्तान का नाम बदलकर, नाम बदलकर क्या कर दिया? मुल्तान का जो नाम बदलकर क्या कर दिया जाता है प्यारे दोस्तों? कहा जाता है सोन नगर। यहाँ से काफी सारा धन धान्य यानी कि सोना प्राप्त होता है प्यारे दोस्तों, तो कहा जाता है सोने का नगर या सोन नगर कर दिया जाता है मुल्तान को। यहाँ से खूब सारा धन दौलत प्राप्त होती है और धन दौलत प्राप्त होने के कारण क्या कर दिया जाता है प्यारे दोस्तों? इसका नाम बदलकर सोन नगर कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है? सोन नगर कर दिया जाता है या सोने का नगर। क्या कर दिया जाता है? सोने का नगर कर दिया जाता है। विशेष रूप से ध्यान रखना है। क्या कर दिया जाता है इसके द्वारा? इसका नाम बदला जाता है और नाम बदलकर क्या कर दिया जाता है प्यारे दोस्तों? करे किया जाता है। किसके द्वारा किया गया? ये कासिम को द्वारा। किसका नाम किया गया? मुल्तान का नाम बदल के कर दिया गया। और मुल्तान पर कब विजय प्राप्त कर लेता है ये? ये सात सौ तेरह ईस्वी में मुल्तान पर विजय प्राप्त कर लेता है। ये आपको अरब, अब अरब प्रदेश की बात करें तो प्यारे दोस्तों क्या क्या जानकारी मिलती है? ये प्रथम मुस्लिम आक्रांता माना जाता है जो जिसने कहा जाता है कि यहाँ पर आक्रमण किया और भारत जीतने में सफल हुआ। कौन? ये प्रथम आक्रांता माना जाता है। कौन प्यारे दोस्तों? कहा जाता है कि यहीं से खजूर की खेती के प्रमाण भी यहीं से मिलते हैं हमें। अर्थात ये अरब, अरबों के द्वारा क्या लाए गए थे? खजूर। खजूर कहाँ पर लाए गए थे? खजूर, खजूर की खेती लाए, खजूर कहाँ लाए गए थे? भारत में लाए गए थे। खजूर भारत में लाए गए। कहाँ लाए गए भाई? खजूर भारत में लाए गए, भारत में लाए। ठीक है, खजूर भारत में लाए। उसके पश्चात ऊंट पालने वाले भी, ऊंट के पालने के प्रमाण भी हमें, ऊंट पालन कहाँ से लाए? ये भारत में लाए थे, अरब प्रदेश में से लाए थे। प्यारे दोस्तों इसकी जानकारी भी हमें प्राप्त हो, अर्थात अरब प्रदेश लोगों के द्वारा, अर्थात अरब यानी कि कासिम के द्वारा या अरबी लोगों के द्वारा ये ऊंट पालने की जानकारी भी हमें भारत में कहा जाता है। दिरहम नामक सिक्का चलाने का भी यही प्रमाण मिलती है। अरब आक्रमण का आक्रांताओं द्वारा कौन सा भारत में।
भारत में भारत में दिरहम दिरहम सिक्का चलाया गया। किसके द्वारा चलाया गया? इन्हीं के द्वारा, अरब आक्रांताओं द्वारा चलाया गया। प्यारे दोस्तों, तो ये थी मोटी मोटी जानकारी अरब आक्रमणकारियों के। नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट जोश और साथ नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं प्यारे दोस्तों। आज के लिए इतना ही काफी। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे दोस्तों। तो देखते रहिए आप dj sir classes पे जुड़े रहिए। चैनल पे नए हो तो इसको सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर नहीं किया वो शेयर कर दे, लाइक कर दे। जय हिंद, जय भारत।